नमस्कार दोस्तों, online study kingdom चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश विधानपरिषद् सचिवालय के जो 22 नवंबर को पेपर होने वाला है, इससे संबंधित जो है ये हिंदी का हिंदी का जो पार्ट है, जो कि 50 क्वेश्चन होने वाले हैं, उसका जो है ये मॉक टेस्ट नंबर सेवन है। ठीक है, मॉक टेस्ट नंबर सेवन चलिए स्टार्ट करते हैं। आप लास्ट में कमेंट करके बता सकते हैं कि आपकी कितने क्वेश्चन जो है वो सही हो रहे हैं। वीडियो की जो है डिस्क्रिप्शन में आपको जो है इसकी PDF जो है आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी Explanation के साथ में, आप अच्छे से रिवाइज कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, तिमिर का जो है विलोम शब्द आपको बताना है। तिमिर शब्द का विलोम है। The correct answer is option number B आलोक। तीक्ष्ण का विलोम है, तीक्ष्ण का विलोम है ऑप्शन ए मंद। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, कृत्रिम का विलोम शब्द आपको बताना है। The correct answer is natural, प्राकृतिक। नेक्स्ट, उदात्त का विलोम शब्द। The correct answer is अनुदात्त, option C. Question number five, कौन सा जो है वो शब्द उदार का जो है विलोम है? उदार का जो विलोम होगा वो होगा अनुदार। सिक्स, इनमें से कौन सा शब्द शुक्ल का विलोम है? The correct answer is Krishna, शुक्ल पक्ष, कृष्ण पक्ष। ठीक है। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा शब्द प्रस्थान का विलोम है? The correct answer is आगमन, option A. Question number eight, शब्द युग्म जो है वो शुद्ध नहीं है, यानी विलोम की। देखिए जैसे आयात का जो विलोम है निर्यात है, क्या ये सही है? पाप का पुण्य, नूतन का सनातन, बद्ध का मुक्त। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, नूतन का जो है वो जो विलोम शब्द होगा। ठीक है, नूतन का जो विलोम शब्द है वो आपका होता है पुरातन, ना कि सनातन। ठीक है। नेक्स्ट, गमन का विलोम शब्द। The correct answer is आगमन, ऑप्शन सी। निंदा का विलोम, निंदा का विलोम शब्द आपको बताना है। The correct answer is स्तुति। ठीक है।
अब आपको जो है निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का जो है आपको चयन करना है। ठीक है, तत्सम क्वेश्चन नंबर ये इलेवन है, इसमें आपको तत्सम बताना है। तो ग्यारहवें क्वेश्चन का जो तत्सम शब्द है कौन सा है? बुढ़ा, बीस, वामन, माई। इसमें से तत्सम शब्द आपको बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका वामन। वामन क्या है? एक तत्सम शब्द है। ठीक है, बुढ़ा जो है वो वृद्ध का, बीस विषांत विंशति और माई जो है मातृ का जो है ये तद्भव रूप है। यानी बुढ़ा, बीस, माई ये सभी तद्भव हैं। यानी इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी वामन एक तत्सम शब्द है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देख सकते हैं आप। ट्वेल्व में बताइए कौन सा तत्सम है? तो ट्वेल्व में जो द्वादश है ये तत्सम है। क्वेश्चन नंबर तेरह में जो तत्सम बताना है आपको, तो तेरह में जो तत्सम है वो है आपका वाम। चौदह में तत्सम, the correct answer is option A पादोन। पंद्रह में वर्धन, ये सभी क्या है? तत्सम है। ठीक है ना, क्वेश्चन नंबर सेवन सिक्सटीन, ठीक है, सोलह क्वेश्चन है, आपको इसमें से तद्भव शब्द बताना है। द करेक्ट आंसर इज मनई जो है एक तद्भव शब्द है। Now question number seventeen, question number seventeen में तद्भव शब्द आपको बताना है। The correct answer is सूरज। तद्भव शब्द बताइए अट्ठारह में। The correct answer is कोयल। उन्नीस में बताना है आपको तद्भव शब्द, तो उन्नीस में जो तद्भव है वो है आपका आपका पर्ण जो है, पर्ण का तद्भव। तो पर्ण का जो तद्भव शब्द है वो है आपका पत्र। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, इनमें से आपको तद्भव शब्द बताना है। क्वेश्चन ट्वेंटी का जो तद्भव शब्द है वो है आपका बंदर। ठीक है, बाकी वानर, पवन, पर्यंक क्या है, ये सब जो है वो तत्सम है। ठीक है, यानी बंदर का जो तत्सम होता है वानर होता है। ठीक है, तो ये सब जो है तत्सम शब्द है। बाकी जो बंदर है आपका ये तद्भव है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, वाक्यांश के लिए आपको एक शब्द बताना है। द करेक्ट आंसर इज, जिसके पास कुछ भी ना हो उसके लिए एक शब्द अकिंचन, ऑप्शन ए। ठीक, ट्वेंटी टू, अंत्यज शब्द के लिए सही वाक्यांश, यानी अंत्यज जो है किसका एक है, कौन से शब्द के लिए एक वाक्य होगा अंत्यज। द करेक्ट आंसर इज तथाकथित निम्न जाति में जन्म लेने वाले को क्या कहेंगे एक शब्द में, अंत्यज। अनिश्चित जीविका के लिए सही एक शब्द बताना है।
The correct option is option number D, आकाश वृत्ति। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, जिस पर हमला ना किया गया हो उसके लिए एक शब्द। The correct answer is option D, अनाकांत। ठीक है, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव में आपको जो बहुत मंद गति से कार्य करता हो उसके लिए एक शब्द, उसके लिए जो एक शब्द होगा वो होगा आपका मंथर। क्या होगा? मंथर। ठीक है, option A. Question number twenty six, उचित अनुचित का ज्ञान रखने वाले के लिए एक शब्द, उसको हम कहेंगे विवेकी। जो अपने कर्तव्य का निश्चय ना कर सके उसके लिए एक शब्द। The correct answer is king कर्तव्य विमूढ़, ऑप्शन सी। अनेक युगों से चले आने वाले वाक्यांश के लिए एक शब्द आपको बताना है। The correct answer is Sanatan. Now the question number twenty nine, twenty nine question में आपको बताना है कि ऐसा कवि जो तत्काल रचना करता हो उसके लिए एक शब्द। The correct answer is आशु कवि। क्या होगा? आशु कवि। क्वेश्चन नंबर थर्टी, वह भाई जो अन्य माता से उत्पन्न हुआ हो उसके लिए एक शब्द। The correct answer is option A, अन्योदर। Question number thirty one, निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा शुद्ध है? The correct answer is option number A, मैंने बाजार से सामान खरीदा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, शुद्ध वाक्य। The correct answer is option B, विद्या सर्वश्रेष्ठ धन होता है। विद्या जो होती है वो सर्वश्रेष्ठ धन होता है। ठीक है, नेक्स्ट, इसमें से जो शुद्ध वाक्य है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, वो है आपका ऑप्शन डी, अग्नि प्रज्वलित हो रही है। नेक्स्ट, शेर को देखकर उसका होश उड़ गया, इसको शुद्ध रूप बताना है। The correct answer is option number D, शेर को देखकर उसका होश उड़ गया नहीं, इसका जो शुद्ध होगा शेर को देखकर उसके होश उड़ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, शुद्ध वाक्य को बताना है।
The correct answer is यहाँ गन्ने का ताज़ा रस मिलता है। Option A is correct. Question number thirty six, यहाँ पर आपको अशुद्ध वाक्य बताना है। The correct answer is thirty six का जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए, हर एक खिलाड़ी मैदान में पहुंच गए। ये क्या है? अशुद्ध है। ठीक है, क्या होगा? अशुद्ध वाक्य। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर इस वाक्य में जो है वो हर एक खिलाड़ी अर्थात एक वचन की बात की जा रही है। ठीक है, तो इस वाक्य में जो वाक्य जो अशुद्ध है, यहाँ पर गए के स्थान पर क्या होगा? गया शब्द का प्रयोग होगा। ठीक है, हर एक खिलाड़ी मैदान में पहुंच गया, एक की बात की जा रही है। ठीक है, ना कि पहुंच गए। Now question number thirty seven, ये जो आपको दिए गए हैं रेखांकित शब्द, इनको आपको जो है शुद्ध वर्तनी बताना इनकी। उस उनके स्नेह की अंतरस्थलीय सरिता मुख मुद्रा से स्पष्ट झांक रही थी। तो यहाँ जो अंतरस्थलीय दे रखा है इसका जो शुद्ध है वो क्या होगा? The correct answer is अंतस्थलीय। ठीक है, option A is correct answer. Now question number thirty eight, question number thirty eight, प्रतिद्वंदिता क्या है? प्रतिद्वंदिता बढ़ती जा रही है। पश्चिम देशों में निर्यात के लिए प्रतिद्वंदता बढ़ती जा रही है। The correct answer is option number B. ठीक है, क्या होगा? प्रतिद्वंदिता। ठीक है, ये इसका शुद्ध होगा, शुद्ध वर्तनी। ठीक है, यहाँ पर आप देख रहे होंगे इसमें जो दा है इसमें वा लगा रखा है। ठीक है, यहाँ पर नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट, नायिका उद्ग्रीव रहकर दिन भर नायक की प्रतीक्षा करती रही। The correct answer is उद्ग्रीव। क्या होगा? उद्ग्रीव नहीं, उद्ग्रीव। ठीक है, option B is correct. Question number forty, Sanskrit संश्लिष्ट भाषा है। The correct answer is, यहाँ पर जो संश्लिष्ट दे रखा है इसका जो सही वाक्य यानी शुद्ध वर्तनी जो होगी इसकी होगी शुद्ध वर्तनी संश्लिष्ट। ठीक है, संश्लिष्ट, संश्लिष्ट। ठीक है, नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर आपको दे रखा है, विकल्पों में जो है भिन्न अर्थ वाले रखने वाले विकल्प छांटना है, ठीक है। यानी नाव का जो है इसमें से कौन सा शब्द है जो कि नाव से संबंधित नहीं है, यानी पर्यायवाची एक तरह से देख सकते हैं आप, ठीक है। तो नाव यानी बेड़ा हो गया, तरी हो गया, डोंगी, तुरंग, तो इसका जो करेक्ट आंसर है यानी नाव का जो पर्यायवाची नहीं है आपको बताना है, वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। कौन सा ऑप्शन नंबर डी। बाकी बेड़ा, तुर, डोंगी, तरी सभी क्या है नाव के पर्यायवाची, लेकिन तुरंग का पर्यायवाची नहीं है क्योंकि ये घोड़ा का होता है, ठीक है। नाव करेक्ट, नाव क्वेश्चन नंबर forty two, forty two जो करेक्ट आंसर है वो है आपका यति, ठीक है। यति जो है, यति का जो शब्द किसका पर्यायवाची है, तो यति जो है वो सन्यासी है, ठीक है, सन्यासी के है। बाकी सभी जो है वो मार्तंड की समानार्थी यानी दिवाकर, आदित्य, प्रभाकर, सभी क्या है सभी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 43 है, 43 आपको बताना है अक्षिक जो है वो किसका पर्यायवाची नहीं है। The correct answer is आभा, ठीक है, क्योंकि जो आभा है ये जो है किरण का पर्यायवाची होता है। Question number 44, question number 44, Arnav जो है वो पर्यायवाची किसका नहीं है, यानी अर्णव का जो पर्यायवाची वो है इसमें से कौन सा नहीं है बताना है आपको। द करेक्ट आंसर इज पत्रग, क्योंकि जो पत्रग है वो सर्प का पर्यायवाची है ना कि अर्णव का, ठीक है। रसाल, रसाल का पर्यायवाची नहीं है। The correct answer is option number B Hem, क्योंकि हेम जो है वो सोना का पर्यायवाची है। नेक्स्ट, अब दे रखा है कि जो रेखांकित शब्द हैं इसमें से पर्यायवाची नहीं है, ठीक है। यानी उद्यान, उद्यान में तरह तरह के फूल खिलते हैं, उद्यान में तरह तरह के फूल खिलते हैं, इसमें से पर्यायवाची नहीं आपको बताना है उद्यान का, ठीक है। वही बात है कि उद्यान का पर्यायवाची इसमें से कौन सा नहीं है। The correct answer is B, ठीक है, क्योंकि जो कुसुम है वो फूल या पुष्प का पर्यायवाची, जब उद्यान का नहीं। बाकी आराम, अरण्य, बगीचा ये सभी उद्यान के पर्यायवाची हैं। यहाँ पर है गौहर, ठीक है, क्या है गौहर। गौहर में जो है आसान जो लगाए गए हैं इसमें गौहर का जो पर्यायवाची आपको बताना है कौन सा नहीं है, ठीक है। द करेक्ट आंसर जो होगा इसका वो होगा आपका वी, रूक्ष, ठीक है, क्योंकि जो रूक्ष है, जो रूक्ष है आपका ये रूखा या शुष्क का पर्यायवाची है, ठीक है। बाकी आपके कंदरा, खोह, दरी ये सभी के सभी जो है गहर का पर्यायवाची है। क्वेश्चन नंबर 48, रोटी, कपड़ा और मकान जीवन की तीन मूलभूत आवश्यकताएं हैं। तो इसमें जो कपड़ा दे रखा है, कपड़ा का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? The correct answer is option number C, अम्बु। पट जो है कपड़ा का पर्यायवाची, पोशाक, परिधान, ये सभी जो है कपड़े के पर्यायवाची हैं, लेकिन जो अम्बु है वो जल का पर्यायवाची है, ठीक है, किसका है? जल का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49, कनक का पर्यायवाची आपको बताना है, नहीं है। The correct answer is option number A, Ratnakar. Ratnakar जो है वो कनक का पर्यायवाची नहीं, जबकि सोना, कंचन, स्वर्ण ये सभी कनक के पर्यायवाची हैं, लेकिन रत्नाकर जो है वो पर्यायवाची नहीं है, ठीक है, क्योंकि रत्नाकर जो है क्या है? समुद्र का पर्यायवाची है, ठीक है। नाउ क्वेश्चन नंबर 49 के बाद 50 है, लास्ट क्वेश्चन है, ब्राह्मण। ब्राह्मण का जो है पर्यायवाची इसमें से आपको बताना कौन सा नहीं है। The correct answer is option number A, महीप, क्योंकि महीप जो है ब्राह्मण का नहीं है पर्यायवाची, ये राजा शब्द का पर्यायवाची है, ठीक है। नाउ ये आपके क्वेश्चन जो है पूरा टेस्ट कंप्लीट हो गया। आपको लास्ट में जो है बताइए आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, ठीक है। और इसकी जो वीडियो की PDF है आपको डिस्क्रिप्शन में जो है प्रोवाइड कर दी जाएगी, आप जो है डाउनलोड करके अच्छे से रिवाइज कर लीजिए। दोस्तों वीडियो अगर हमारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का अपडेट्स आप सभी को सबसे पहले प्राप्त हो। Thank you.